हलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल आज के इस वीडियो में हम सेल्फ इंडक्शन के बारे में जानेंगे सेल्फ इंडक्शन और मीच्वल इंडक्शन के बारे में तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज का इस वीडियो सेल्फ इंडक्शन क्या है सेल्फ इंडक्शन हम self induced EMF कहेंगे पूरा जो प्रोसेस है उसे हम self induction कहेंगे तो फ्रेंट्स माली यहां पेक alternating current है वो जो है हम अगर दे रहा है और coil में current जा रहा है तो उसमें changing magnetic flux होगा अब यह changing magnetic flux कैसे प्रेंट्स होगा तो फ्रेंट्स 11 12 में जानते होंगे कि मैगनेट का जो magnetic field होता है जानते हैं magnetic field क्या होता है magnetic field वह होता है जहां तक magnet जो है किसी दूसरे magnet या conductor किसी को attract कर सकता है या ripple कर सकता है जहां तक वह attract क्या ripple कर सकता है उससे हम जो है वहां तक उसकी जो magnetic field होती है तो फ्रेंट्स यह हो गया हमारा conductor अब यह देखिए यह magnetic field है ठीक है अब conductor दूर है तो यहां से तो इसको कोई फर्क पड़ेगा नहीं अब यह थोड़ा नज़िक आएगा तो magnetic field इसकी जो है बढ़ जाएगी यह थोड़ी से magnetic field जाएगी इसके अंदर अब यहां आएगा तो और magnetic field इसके लगेगा और करीब आएगा ठीक है magnetic field की power बढ़ती चले जाएगी और तेजी से attract करेगा तो फ्रेंट्स अब क्या होगा कि magnetic flux अब इसके चले लेते हैं क्या होता है कि total magnetic field आइड पासे फिल्ड लाइन इसको जितने में मैगनेटिक फिल्ड लाइन है अगर किसी गिवन एरिया से जो पास कर रहे हैं उसे हम magnetic flux कहेंगे ठीक है पूरे magnetic field line जो उस given area से पास करें उसे magnetic flux कहेंगे ठीक है तो friends अब जैसे यह हो गया यहां पर जो है अब यह देखिए यहां पर यह क्या बोलते हैं magnet है और यहां पर conductor है ठीक है अब जैसे यहां पर हम नजदीक लाएं तो magnetic field line बढ़ते गया जैसे दूर लेते जाएंगा magnetic field line घटते चला जाएगा नजदीक लाएंगे magnetic field line बढ़ेगा तो magnetic field line चेंज होता रहा है और magnetic flux का है उस area में जो magnetic field line घटता या मतलब magnetic field line magnetic flux का है उस area में जितना magnetic field तो नजदीक लाएंगे तो बढ़ता चला जाएगा, दूर ले जाएगे तो घटता चला जाएगा, तो magnetic flux के जो घटनते और बढ़ने से magnetic flux produce होगा, और magnetic flux जो change होगा, उसी से induced EMF produce होगा, magnetic flux कैसे change होगा, conductor के किसी पॉइंट पर देख ली जाएगा, आप pass लेके जाएगे, तो magnetic field बढ़ेगा, और दूर लेके जाएगे, तो magnetic field घटेगा, तो जब भी जो आप pass लेते जाएगे, तो magnetic field लाएंग तो घट बाढ़ रही है, तो उससे जो magnetic flux change होगा, और magnetic flux change होने के कारण, जो induced EMF produce होगा, और induced EMF से जो है variable current produce होगा, जैसे कि हमनों faraday's law में पढ़े होगे, ठीक है, तो एक तरसे देख लीजे, क्या होता है, जैसे ही एक magnet है, एक conductor है, जैसे हमनों उसको इद्दम करीब लेते आएंगे, जैसे हम करीब लेते आएंगे, magnetic field line बढ़ती चली जाएगी, जैसे कि हमनों diagram में भी देख रहे हैं, दूर था, जब यह जब दूर था, तो magnetic field line नहीं थी, और नज़दीक लाएंगे, एक दम नज़दीक ला दियें, तो इदम ही बढ़ गई, तो जैसे ऐसे नज़दीक लेते जाएंगे, magnetic field line बढ़ती चली जाएगी, दूर जाती जाएगी, तो जैसे ऐसे नज़दीक आएंगे, magnetic field line बढ़ेगी, magnetic field line के बढ़ने या घटने से magnetic flux प्रेडिश होगा, तो अगर नज़दीक आदे जाएगी, तो किसी भी conductor के कोई भी area लेली, जब magnetic field line बढ़ेगी, दूर जाएगी, तो घटेगी, तो घटे बढ़ने से magnetic flux भी change होगा, जिससे कि induced EMF produce होगा, और induced EMF के वज़ए से current produce होगा, तो friends, अब यह देखे, यहाँ पे क्या होता है, कि जैसे हम लोग alternating current जो है, flow कराएंगे, ठीक जैसे ही यह current जाएगी, इसमें flux change होगा, flux क्यों change होगा है, पीछे हम लोग देख लिए, क्योंकि current के variable current का produce होने का source ही है, मतलब इसलिए, मतलब variable current produce होगा, तो इसका मतलब यह है कि magnetic field line change होगा, तो magnetic flux produce होगा, magnetic flux change होगा तो induced EMF produce होगा और induced EMF के current ही current produce होगा variable current तो यहाँ पर जैसे ही यह variable current flow होगा तो magnetic flux change होगा flux के change होने से induced EMF produce होगा अब यह जो induced EMF produce होगा इसी को जो है self induced EMF कहेंगे और वो जो पूरा process है इसे हम self induction करेंगे alternating current हम जैसे ही pass करेंगे तो एक flux change होगा flux के change हों से induced EMF produce होगा और इसी को हम self induced EMF करेंगे और यही सब जो है changing alternating current पास हो रहा है इससे तभी हो रहा है और यहां पे हम alternating current इसने ले रहा है क्योंकि alternating current एक variable current है वही DC ले ले लेते तो वह एक constant current होती उससे हमारा flux change नहीं होता ठीक है तो flux को change करेंगे तभी induced EMF produce होगा AC से ही हमारा flux change होगा तभी induced EMF produce होगा और यह जो पूरा process है उससे हम self induction का है तो यह हो गया अब हम लोग जानते mutual induction क्या होता है mutual induction वह phenomenon है जिससे induced EMF produce होता है एक coil में दूसरे coil के current change होने के वाज़े से mutual induction वही process है जिसके वाज़े से induced EMF produce होता है एक coil में दूसरे coil के current change होने से है अब हम लोग इसको अच्छे से alternating current से जब हम इसको connect करेंगे ठीक है तो जैसे connect करेंगे तो current produce होगा तो current जैसे ही जाएगा इसमें जो हम flux change होगा तो flux के change होता है तो जब magnetic field change होगी तभी flux change होगा ठीक है तो अब यह देखिए जैसे ही यहाँ पर magnetic field line देखे बनने लगेगी ठीक है वजह से जैसे जैसे current जोगी तो magnetic field भी चेंज होगी, तो magnetic field जब change होगी तो कुछ magnetic field secondary में जाएगी, तो secondary में जो magnetic field जाएगी तो यहां पर भी magnetic field change होगी, जिसके वज़ा magnetic flux produced होगा, magnetic flux की produced होने से induced EMAF and current produced होगा, और यहां galvanometer जो हम लगाएंगा उसमें हमें deflection दिखेंगा ठीक है अब हमने एक बार और चाल लेते हैं क्या होता है alternating current एक क्वाल primary एक क्वाल secondary प्रामरी वाले हम लगा देते हैं जब भी इसमें alternating current flow करेगा ठीक है तो जैसे ही flow करेगा यहां पर फ्लक्स चेंज होगा इसका मतलब क्या है magnetic field होगी होगी magnetic field produce होगा ही होगा ठीक है तो यहां पर जब magnetic field जब बनेगी तो कुछ magnetic field secondary में जाएगी current जो है एसी है variable है तो current होगा तो field भी चेंज होगी फील्ड होने के वजह से यहां पर secondary में जो है ayud to change होगी तो फ्लक्स प्रकेडिटूस होगा और फ्लक्स प्रेडूस होगा तो स्के बाद करेठ्ट प्रेडूस होगा करेठ्ट जो है और म connections क 즐इब तो महरा मूत इंडुक्शन का लुश्ट इसथशने क्या फ्रेद्ट जो current producer का primary mode directly profession होगा secondary के rate of change of flux के इतलब directly profession of flux change in the secondary world तो यहाँ पर यह हो गया अब इसको जो constant use होता है इसी को हमने coefficient of mutual induction कहते है तो यह हो गया friends हमारा आज का वीडियो वीडियो में अगर कोई भी कमी लगिया आप मुझे message करें Instagram account का link मैंने description में दे दिया है और वीडियो के comment marks में लिखें Thank you for watching my video